नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel the great Indian coin collection में।
आज हम बात करने वाले हैं इस एक रुपए के CommemorativeCoin के बारे में, जिसको जारी किया गया था 1989 में वर्ल्ड फूड डे, विश्व खाद्य दिवस के उपलक्ष्य में। ये सिक्का भी एफ ए ओ सीरीज का सिक्का है। बात करें क्या है इस सिक्के की वर्तमान में कीमतें और क्या है इस सिक्के का स्पेसिफिकेशन, उससे पहले अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए बात करते हैं इस सिक्के के मेटल के बारे में। तो सिक्के में जो मेटल यूज़ किया गया था वो कॉपर और निकल यूज़ किया गया था। सिक्के का जो वज़न है वो छः ग्राम है। सिक्के का जो साइज़ है वो छब्बीस एम एम है और सिक्के का जो शेप है वो सर्कुलर है। बात करें सिक्के के ओवर साइड की, तो ओवर साइड में हमें मिड में ऊपर की तरफ अशोक स्तंभ, उसके नीचे हिंदी में सत्यमेव जयते और उसके नीचे सबसे नीचे की तरफ मिड में ही वन रुपी का जो डिनोमिनेशन है वन, वो लिखा हुआ नज़र आता है। तथा एक साइड में हिंदी में भारत रुपया, दूसरी साइड इंग्लिश में इंडिया रुपी लिखा हुआ नज़र आता है। अब हम बात करें अगर सिक्के के रिवर्स साइड की, तो रिवर्स साइड में हमें मिड में सूर्य नज़र आता बना हुआ और जो है हमें गेहूं की बालियां नज़र आती हैं। हिंदी में खाद्य एवं पर्यावरण विश्व खाद्य दिवस तथा इंग्लिश में Food And Environment और वर्ल्ड फूड डे इंग्लिश में लिखा हुआ नज़र आता है। बात करें अगर सिक्के की क्या चल रही हैं वर्तमान में कीमतें, तो उससे पहले जान लें ये सिक्का जारी किया गया था भारत की तीनों मिनटों से, बॉम्बे, हैदराबाद और नोएडा से। बॉम्बे, हैदराबाद और नोएडा से, और तीनों ही मिनट में अलग-अलग कीमतें चल रही हैं, जिसमें बॉम्बे और हैदराबाद मिंट की कीमतें समान हैं, नोएडा मिंट की कीमतें थोड़ा अलग हैं। तो बॉम्बे और हैदराबाद मिंट से जारी किए गए इस सिक्के की कीमत जो है फाइन कंडीशन में पाँच रुपये, वेरी फाइन कंडीशन में दस रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में पंद्रह रुपये और यूएनसी कंडीशन में इस सिक्के की कीमत पचास रुपये चल रही है। बात करें नोएडा मिंट के सिक्के की कीमत, तो नोएडा मिंट के सिक्के की कीमत जो है फाइन कंडीशन में पचास रुपये, वेरी फाइन कंडीशन में पचहत्तर रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में सौ रुपये और यूएनसी कंडीशन में इस सिक्के की कीमत दो सौ रुपये तक चली जाती है। तो ये थी वर्तमान में इस सिक्के की कीमतें। तो कैसी लगी हमारे द्वारा दी गई जानकारी, हमें कमेंट करके अवश्य बताइएगा। और अगर चैनल पे आप नए हैं और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you.